भारतीय जनता पार्टी के माननीय राष्ट्रीय प्रवक्ता श्री गौरव भाटिया जी आपको संबोधित करेंगे। मेरा विनम्र निवेदन है माननीय गौरव जी से कि आपको संबोधित करें।
बहुत बहुत आभार संजय मयूख जी। सभी पत्रकार बंधुओं को भी नमस्कार। आज की ये प्रेस वार्ता बड़े ही भारी मन से कर रहे हैं और उसका कारण ये है कि RahulGandhi कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी जाते हैं लंदन और वहां पे एक सेमिनार होता है जिसका शीर्षक था आइडियाज फॉर इंडिया। विदेशी धरती पर अगर कोई नागरिक जाता है और जो धरती का पुत्र होता है, भारत मां से प्रेम करता है, वो अपने देश की एक ऐसी छवि प्रकाशित करता है जिससे कि ना केवल 135 करोड़ भारतीयों को बल्कि जो भारतीय मूल के निवासी हैं और वहां के निवासी हैं उनको भी लगे कि भारत कितना महान देश है। लेकिन ये आदत हो गई है RahulGandhi और गांधी परिवार की, मोदी जी से नफरत की आग में जलते जलते वो भारत माता के खिलाफ ही वक्तव्य देने लगे हैं। और इस सेमिनार का शीर्षक कांग्रेस पार्टी को आइडियाज फॉर डिस्ट्रॉइंग इंडिया रखना चाहिए, क्योंकि यही उनकी मानसिकता है। भारत को नीचा दिखाओ, मोदी जी से नफरत करो। और इस बात पे अब भारत की जनता को शक नहीं रहा है कि RahulGandhi is a habitual offender. ये हर बार गलती करते हैं और दूसरी बार इनके सामने केवल एक ही लक्ष्य होता है कि अपनी पिछली गलती से बड़ी गलती मैं कैसे करूं। एक अपरिपक्व नेता, एक पार्ट टाइम पॉलिटिशियन, आप भारतीय जनता पार्टी का विरोध कर सकते हैं, स्वस्थ राजनीति का यह हिस्सा है, लेकिन आप हमारे देश के लिए, भारत के लिए अगर अपशब्द कहेंगे, बेबुनियाद आरोप लगाएंगे, तो ना केवल भारतीय जनता पार्टी पुरजोर तरीके से इसका विरोध करेगी, हमारा ये मानना है 135 करोड़ भारतीय जो हैं वो आपकी इस नफरत की विचारधारा को नेस्त नाबूद कर देंगे। ये भी एक सवाल आता है कि क्या ये संयोग है या प्रयोग है? एक हताश कांग्रेस और उसके एक विफल नेता RahulGandhi जब भी विदेशी धरती पर जाते हैं, चाहे वो लंदन हो, बर्कली अमेरिका में हो, सिंगापुर हो, उनके वक्तव्य कहीं ना कहीं ये दर्शाते हैं कि आज की कांग्रेस पार्टी चौरासी से लेके अब तक जो मिट्टी का तेल हाथ में लेके चलती है ना, मुझे दिखाओ चिंगारी मैं डालूँगा मिट्टी का तेल, वो मिट्टी का तेल बुझा नहीं है। आग लगी रहे देश में, सौहार्द बिगड़ा रहे, एक प्रगतिशील मजबूत भारत श्री NarendraModi जी के नेतृत्व में कैसे बन रहा है। और सबसे पहले मैं शुरुआत करूँगा, ये मिट्टी का तेल, RahulGandhi कहते हैं कि बीजेपी ने देश में मिट्टी का तेल छिड़का है। नहीं RahulGandhi जी, मिट्टी का तेल तो कांग्रेस पार्टी छिड़कती है। और बड़ी जिम्मेदारी से मैं कहता हूँ, उन्नीस सौ चौरासी का जो नरसंहार हुआ, जो कांग्रेस पार्टी के नेताओं ने कत्लेआम करवाया, उस मिट्टी के तेल को डालने वाले कांग्रेस पार्टी के ही नेता थे। और ये ट्वीट अधीर रंजन चौधरी जी के ट्विटर हैंडल से 21 मई 2022 क्या कहता है? राजीव गांधी की तस्वीर दिखा के, when a big tree falls the earth shakes. जब बड़ा पेड़ गिरता है तो धरती हिलती है, और जब धरती हिलती है तो कुछ हजार नागरिक मार दिए जाते हैं। यह हालत है आज कांग्रेस पार्टी में। और ये कांग्रेस पार्टी के एक विफल पार्ट टाइम अपरिपक्व नेता मिट्टी के तेल की बात करते हैं।
आठ साल विपक्ष में रहने के बाद कांग्रेस पार्टी को ऐसा लगने लगा है कि विपक्ष की केवल एक ही भूमिका होती है, हाथ में मिट्टी का तेल लेके चलो, लोगों को भड़काओ, दंगे बढ़ाओ। अगर विदेशी धरती पे हो तो भारत की सारी अच्छाइयों को छुपा के केवल बुराई करो और वो भी झूठ बोलकर। नहीं RahulGandhi जी, भारतीय जनता पार्टी से ही सीख ले लीजिए। विपक्ष में दशकों रहे, लेकिन हमेशा अगर भूमिका निभाई तो एक सकारात्मक विपक्ष की। सत्तारूढ़ कांग्रेस को कमियाँ तो बताई, लेकिन सत्ता का लालच नहीं था कि सत्ता पाने के लिए हम देश का नुकसान कर देंगे। दूसरी आपत्तिजनक टिप्पणी जो उन्होंने करी है, उन्होंने कहा कि भारत में पाकिस्तान जैसे हालात हैं। RahulGandhi जी, ये भी हमें पता है कि आपको पढ़ने लिखने में ज्यादा रुचि नहीं है। मैं केवल आपको इतना बता दूँ कि जब से भारत आजाद हुआ, सरकार किसी भी पार्टी की रही हो, हमेशा लोकतंत्र का राज भारत में रहा। और पाकिस्तान वो मुल्क है, आजादी के 75 वर्षों में आधे समय वहाँ पे तानाशाह हुकूमत रही। यहाँ पर भारत श्री NarendraModi जी के नेतृत्व में आज पूरे विश्व को दिशा दे रहा है, चाहे वो पर्यावरण का मामला हो, चाहे आतंकवाद का मामला हो, और चाहे पूरे विश्व में वैक्सीन देकर वसुधैव कुटुंबकम की किसी ने बात को चरितार्थ किया हो तो वो भारत है। और खबरदार RahulGandhi, अगर एक आतंकिस्तान से, ऐसे मुल्क से जिसके पास इतने साधन भी नहीं है कि वो अपने देश को चला सके, भीख का कटोरा लेके कभी एक मुल्क की तरफ देखता है, दूसरे मुल्क की तरफ देखता है, उसकी तुलना आपने भारत से करी।
भारत महान था, भारत महान है और भारत महान रहेगा। और मुझे यह विश्वास है कि 135 करोड़ भारतीयों की यह बुलंद आवाज आप तक लंदन में भी पहुंचेगी। तीसरी बात जो उन्होंने कही है, वो उन्होंने कहा है कि भारत में लोकतंत्र खत्म हो गया है। भारत के इतिहास में अगर काला अध्याय कोई है तो वो आपातकाल है जो स्वर्गीय प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी ने लगाया। तब लोकतंत्र पे एक हमला हुआ। और ये कैसी कांग्रेस पार्टी है, ये कैसा गांधी परिवार है जिसको विश्वास नहीं सर्वोच्च न्यायालय में, जिसको विश्वास नहीं इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया में, जिसको विश्वास नहीं है प्रधानमंत्री के उच्च पद पर, जिसको लोकतंत्र के चौथे स्तंभ मीडिया पे विश्वास नहीं है, जिसको ईवीएम पे विश्वास नहीं है। और यह कहना गलत नहीं होगा कि जिसको जनता पे भी विश्वास नहीं है। यह कैसी कांग्रेस है? अभी दो महीने पहले उत्तर प्रदेश का ही उदाहरण दे दे, एक ऐतिहासिक जीत भारतीय जनता पार्टी ने दर्ज करी। कांग्रेस पार्टी के 399 प्रत्याशी थे, तीन सौ सत्तासी की जमानत जब्त हो गई। RahulGandhi जी, आप देश के यशस्वी आदरणीय प्रधानमंत्री जी से नफरत करते हैं, ये जग जाहिर है, लेकिन खबरदार अगर आपने हमारे देश के खिलाफ एक शब्द भी कहा। एक बात और कहूंगा और बड़े भारी मन से हम ये आपके समक्ष रखेंगे। RahulGandhi जी की राजनीति ऐसी हो गई है कि कोई पीएचडी के एग्जाम में बैठना चाहता है लेकिन किताबों से नफरत करता है और नर्सरी पास नहीं करी। विदेश नीति पे RahulGandhi जी एबीसीडी नहीं जानते हैं और वो इस तरह के अनर्गल बयान देते हैं। RahulGandhi जी कहते हैं कि लद्दाख में हालात यूक्रेन जैसे हैं। ये खुद में दिखाता है कि RahulGandhi जी, आपको ना भारत की ताकत का पता है, ना विदेश नीति का ज्ञान है, और आपने ऐसा पाप किया है जो धुलने वाला नहीं है, क्योंकि ये सर्वविदित है। हमारे देश की वीर सेना के जवान कर्नल संतोष बाबू जी, इन्होंने शहादत दी भारत की धरती के लिए। भारत की ताकत ये थी कि जिस सेना को लगता था कि हम बहुत वीर हैं, उनको पीछे जाना पड़ा। उनको समझ में आया कि भारत के शूरवीर क्या हैं, लेकिन उनका भी अपमान RahulGandhi करते हैं और लद्दाख की तुलना वो यूक्रेन से कर देते हैं। मैं सिर्फ इतना ही कहूंगा कि आज भारत श्री NarendraModi जी के नेतृत्व में आगे बढ़ रहा है। आप अगर एक सकारात्मक भूमिका निभाएंगे तो भी ठीक, और अगर आप नहीं निभाएंगे तो भी भारत आगे ही बढ़ेगा। और अंत करूंगा यही याद दिलाते हुए, जब अनुच्छेद 370 जो कि एक ऐतिहासिक कदम था उसको हटाया गया तो पाकिस्तान को बड़ी परेशानी हुई। पाकिस्तान ने एक डोजियर दिया था यूनाइटेड नेशंस में, उसकी तस्वीर मेरे पास है और उसके पहले पृष्ठ पर किसका वक्तव्य था? RahulGandhi जी, आपका वक्तव्य था।
आप पाकिस्तान से नजदीक हो गए, अपने देश और देशवासियों से दूर हो गए। इस प्रेस वार्ता का अंत यही कह के करेंगे, पूरे विश्व को आज पता है एक सौ पिचानवे करोड़ टीके सुरक्षा कवच अगर भारतीयों को लगे हैं तो वो हमारे देश की महानता है। कोविड की महामारी में कितने बड़े देश जो अपने आप को मजबूत समझते थे कमजोर हो गए और भारत और मजबूत होकर निकला। 80 करोड़ भारतीयों को अन्न देना कि कोई भूखा ना सोए, इसकी चर्चा अगर आप RahulGandhi जी विदेश में करते तो अच्छा होता। 11 करोड़ गैस सिलेंडर महिलाओं को देना, 11 करोड़ शौचालय बनना, आप तुलना ऐसे देशों से करते हैं जिनकी मदद आज भारत कर रहा है। नफरत का मोतियाबिंद अगर किसी को हुआ है तो वो RahulGandhi हैं। और बड़े भारी मन से हम कहते हैं, ठीक है आप विपक्ष में हैं, विपक्ष का मतलब ये कतई नहीं है कि आप नफरत की आंधी में भारत को नुकसान पहुंचाएँ। धन्यवाद।
कोई प्रश्न हो तो।
अधीर रंजन चौधरी ने ट्वीट किया, उसके बाद उन्होंने डिलीट कर दिया। अब वो उस चीज़ के ऊपर कह रहे हैं कि मेरी जो ओन ऑब्जर्वेशन है, चाहे कुछ भी ट्वीट हो, वो चीन नहीं है, उसको मोटिवेट।
धन्यवाद। आपने जो प्रश्न पूछा वही ट्वीट मैंने सार्वजनिक किया था। ये जब पार्ट टाइम राजनीति आप करते हैं और नफरत से भरे होते हैं तो अक्सर आपका जो असली चरित्र है वो बाहर आ जाता है। कांग्रेस पार्टी के अंदर खाने में यही नफरत है, यही ट्वीट वहाँ चलते हैं, यही तस्वीरें वहाँ भेजी जाती हैं। बड़ा पेड़ गिरता है तो धरती हिलती है, हुआ तो हुआ, सैम पित्रोदा ने कहा था। तो आज ये दुखद है लेकिन आश्चर्यजनक नहीं। Any other question?
गौरव, ये पहली बार नहीं है जो हम देख रहे हैं कि RahulGandhi जब विदेश दौरों पर गए हैं या कोई सेमिनार में शामिल हुए हैं तो उन्होंने कुछ ऐसी बातें कही हैं जो भारत के विरोध जैसी प्रतीत होती हैं। तो फिर एक लोकतांत्रिक देश के इतने बड़े नेता जो विपक्ष से हैं, उनका बार बार ये कहना तो क्या है जानबूझकर करना?
मैंने कहा कि अपरिपक्व हैं, पार्ट टाइम हैं, नासमझ हैं, ये देश की जनता जानती है। लेकिन ऐसे वक्तव्य जब बार-बार आने लगे तो ये कहना गलत नहीं होगा और बड़ी ज़िम्मेदारी से कह रहा हूँ, ये देश के साथ गद्दारी है। आपको सत्ता का सुख भोगना है, उसके लिए अगर आपको देश का नुकसान करना पड़े तो गांधी परिवार कर सकता है, ये इस बात का प्रतीक है। लेकिन जैसा मैंने पहले भी कहा, ये देश महान था, महान है और महान रहेगा। अगर एक लाख RahulGandhi जैसे नासमझ नेता नफरत रख के आएँगे तो भी इस देश के पास ये ताकत है कि उनको नेस्त नाबूद कर देगा।
बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you, thank you everyone.
गर्दा हो गया, सब हो गया, सब चल गया। कोई चैनल बचा नहीं।